अलो फ्रेंट्स, स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो में, फ्रेंट्स हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि घर पर सैनिटाइजर कैसे बना है, जैसा कि हमको पता है कि हमारा पूरा वर्ड जो है वो कोरोना वाईरस के संकट से जूग जहा है और हमें इसको जल से जल तो दोश्तों सबसे लिए जरूर ही है कि हमें सापसाइज का ध्यान रखना होगा और जितना जादा हो सके हम घर नाने के हम घर में रहें हुँ अगर हम घर से बाहर जाना है तो जरूर है कि हमारे पास 산itizer हो क्योंकि घर पर तो हम साबन से भी अगर हम हाथ धूते हैं तो से तीन बर तो वो हमारे हाथ जो हम सैनिटाइज हो जाते हैं लेकिन अगर आपको घर से बाहर जाना है या फिर अपने घर के गेट के बाहर अपने घर को सैनिटाइज करना है तो उसके लिए यह जो हमारे पास मैथट है यह ही सिंपल मेथट है जिस से हम सैनिटाइजर को घर पे बना सकते हैं क्योंकि अब को पता हैं मार्केट में जो एमलीपलीटी है सैनिटाइजर की कुछ दुकान दारों पर सैनिटाइजर है भी तो इसको बहुत ही दुबने है दामों में दे रही है और साती साथ ही साथ कुछ दुकान तो यहां पर बात करेंगे सानिटाइजर के सानिटाइजर कैसे बनेगा वह बनेगा आईसो प्रोपेनोल एलकोहल से और वाटर से यहां पर फ्रेंट्स हमें क्या करना है कि परफेक्ट सानिटाइजर होता है यहां करें कि परफेक्ट जो इस इंफक्ट है उसमें क्या होता है फ्रेंट्स सेवेंटी परस भी दियुक्त होलगा है को फ्रेंस आपने को इस प्र बोड़ों लेनी चैर्मक्षचा करता है और लोड़ियो को बल्ड्व немнож और अपने घर का स्व complex करते शांस 후 ऑपने वक्रीडमक्षच। उसको spray कर दीजिए तो इससे क्या होगा आपका घर जो होगा पूली तरीके से सानिटाइज हो जाएगा आपको 70% आलकोहल का यूज़ करना है और 30% वाटर का यूज़ करना है तो simply आप इसको किस तरीके से बना सकते हैं यहां पर मैं आपको बताओंगी कि अगर आपको कमोंट मैं बनाना हो तो फ्रेंट्स यहां पर जो हमारे घर में सिंपल जो टी स्पून्स होते हैं उनको आप यूज़ कीजिए एक कंटेनर लीजिए या फिर कोई बॉटल लीजिए उसमें आपने क्या करना है कि जो 7 टी स्प करना है वॉटल के पिर आपको क्या करना है उसको शे करना है और आपका एक स्टलिशन वन के तय्यार जाएगा आंज़ शैनिजन बने ताकि ज्चयर काईगा वह इसकुंटिखर शैनिटाइज मेरड तो जाहदा इस मेथट को अपने फ्रेंड्स के साथ शेर कीजिए ताकि वो अपने घर को दंग से जानिटाइज कर सके